सब ये किसान भाईों को नमस्कार आज की वीडियो गाउं मंदाना जिला भीवानी अर्याना से आपको दिखा रहे हैं आज की वीडियो में मिर्च की नर्शरी त्यार कर रहे हैं भाई उसके आपको दिखा रहे हैं कैसे इन्होंने बैड बनाया है, खाद कौन सा डाला है, कौन सी वराइटियो डाल रहे हैं, और कैसे बीच डाल रहे हैं, सारी बाते इस वीडियो के अंदर आपको दिखाएंगे, यह देखिए, गाउं मडाना में भाई रविंदर पहलवान मिर्ची की नर्शी डाल रहे हैं, उसके लिए उन्होंने तीन फुट का चोड़ा और दस फुट का लंबा बैड बना लिया है, और आज बीच डाल रहे हैं, कौन सी वराइटिय डाल रहे हैं, वो भी आपको दिखाएंगे, और इस नर्शी के अन्होंने लिए, उन्होंने कौन कौन सा खाद दवाई परियों किये हैं, वो सारी बातें इस वीडियो के अंदर आपको पताएंगे, ये देखिए, किसान बाइओ, ऐसे तीन फुट का चोड़ा बैड बना के, दस फुट लंबा है, और इसके उपर अलकी सी परत हमने गोबर इखाद की चला दी है, और इसके अंदर हमने, ये बीज पकड ये ऐसे बैड के उपर लाइन ने लगा के और बीज डाला है, ये देखिए, वराइटी में आपको दिखाना चाहता हूँ, वराइटी है, रासी कंपनी की मीननम, चुछेतर नमबर के नाम से है, इमिर्ची, लंबी है, मोटी है, गरीन है, बहुत यच्छी वराइटी है, औ गर्मे के सीजन में बहुत यच्छी वराइटी है, ये देखिए, बहुत ही सांदर तरिके से बैड बनाया है, और लाइन ने लगा के इसके अंदर बीज डाल रहे हैं, एक-एक बीज छोड रहे हैं, ये देखिए, बहुत ही बड़ी अतरिक का है नरसरीतार करने का, और बा लाइन के अंदर छोड रहे हैं, अब इसको खाज से कवर किया जाएगा, और अलग, एक जूट की बोरी भी इसके उपर ठक देंगे, ताकि जल्दी जर्मिनेशन आए, और सप्रे की टंकी से इसके अंदर पानी डालेंगे, और जब पूरे बैड हो जाएंगे, इसके नरसरी बाई त्यार कर रहे हैं, अपने खेत में नरसरी त्यार करने का बहुत ही देशी सिंपल घर पे त्यार करने का तरिक्का है, कोई भी किसान साथी अपनी खेती के लिए ऐसे नरसरी अपने खेत में थोड़ी सी जगए में त्यार कर सकता है, बहुत ही बढ़िया बाई पूरा दस फूट का लंबा बैड है तीन फूट चोड़ा है और इसके उपर लाइन मारके और पूरा देशी खाद गाई प्रयोग करें यह देखिए बिलकुल बारिक देशी खाद इनों ने बैड के उपर डाला है और इसके अंदर यह तीनों दवाईयां मिला के लेवल करके फिर भी डाल रहे है यह देखिए चलिए किसान भाई भाई जब लगाएंगे तब भी आपको दिखाएंगे सबी भाईयों का बहुत धन्यवाद जै जवान जै किसान जै हिंद